हेलो और नमस्कार दोस्तों वेलकम बैक टो मैं यूटूब चैनल तो आज का वीडियो की स्टपिक के उपर होने वाला है यह तो आपको मेरा थामलेन और टाइटल लेखके पता लग गया होगा फिर भी दोस्तों मैं एक बार बोता देता हूं आज हम दोस्तों करने बले हैं आज हम देखेंगे यह जो कि आमरा कंपनी बोलता है यह वाटर प्रूफ है सच में वाटर प्रूफ है या नहीं आज का इस टेस्ट में पता लग जाएगा चलिए दोस्तों मिनार कुछ डरी के जल्दी से वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तों वीडियो सुरू करने से पहल यह मिलेगा जब भी मैं नया वीडियो अप्लेड करूंगा आपके मॉइल पर नौटिवेशन चला जाएगा तो जोस्तों चलिए सुरू करते हैं हमारा वाटर बूट टेस्ट दोस्तों यह एक छोटा सा पाउच और इसी के अंदर में मेरा आक्षन कैमरा को रखता हूं तो इस क्यामरा में आपको दो सटर देखने को मिल जाएगा एक तो है आपका जो है मैं अपना क्यामरा को चार्ज करने के लिए यूज करोगे उसको उपन करके और नीचे वाला जो उपन करके आप इसमें बेटरी को निकाल सकते हो और मेमोरी कार्ड भी निकाल सकते हो डाल सकत करेंगे कैसा रेजल मिलता है तो चलिए दोस्तों मैं मेरा बैट्ट्य और मेमोरी काड को अंदर डाल देता हूं और आपको मेक्सर करना है यह जो ढखन आप देख रहे हो यह आपका अच्छे से लॉक होना चाहिए दोस्तों अब जब भी इसको प्रेस करोगे इसमें आप एक टक करके साउंड आएगा तो आपको पता लग जाएगा यह अच्छे से बंद हो चुका है और इसमें भी आपको एक टक करके साउंड आएगा उसके बाद ही आपको पता लग जाएगा यह अच्छे से बंद हो चुका है तो आपको मेक्सर करना यह अच्छे से बंद हो नही डर किया दोस्तों अंदर चला ही जाएगा दोस्तों और आपका कैमरा खराब भी हो सकता है इसलिए दोस्तों मैं आपको बता रहा हूं इस दोनों धकन आपका सही से बंद होना चाहिए तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं waterproof और अभी मैं कैमरा को भी on कर देता हूँ आप सिंपली पता लग जाएगा कैमरा मैरा सही में काम करता है या नहीं तो आप देख पा रहे होंगे मैरा कैमरा बिल्कुल on हो चुका है और अच्छे से काम कर रहा है तो आप देख पा रहे होंगे पानी के टाप भी मैरा open हो चुका है और अभी हम डालते हैं कैमरा को उसमें प्र से पानी के अंदर लेकर दिखाऊंगा कैमरा को तो ये मेरा रेकडिंग चलू हो गया है और अभी ये जो रेकड करेगा क्यामरा उसका फूटेज भी मैं भीडियो के एंड में डाल दूँगा तो आपको पता लग जाएगा कैसा ये रेकड करता है पानी के अंदर और शाउन भी आपको उसमें सुनने को मिल जाएगा और आप देख पा रहे होंगे अभी मेरा जो पानी में पिल्कुल है क्यामरा और देखते हैं ये सच में वाटरप्रूब है या नहीं तो बस दोस्तों इसको अभी एक देख पा रहे होंगे आप रेकरिंग चालू है क्यामरा में और कोई भी ऐसा इसू नहीं देखने को मिल जाए अभी तक यह आप देख पा रहे होंगे रेकरिंग चालू है तो इसको पोस्ते हैं क्यामरा को एक साथ सुखा कपड़ा में दोस्तों मैं अच्छे से पोच चुका हूँ क्यामरा को और आप देख पा रहे होंगे सिंपली स्क्रीन पर यह जो क्यामरा में जो रेकरिंग बटन ओन था ओन ही है और रेकरिंग अभी चालू है तो यह फूटेज में वीडियो के एंड में डाल दूँगा तो आपको पता लग जाएगा तो एक में दूस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ क्यामरा में आपका वीडियो किस तरह से रेकरिंग हुआ है तो आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे ये बिल्कुल ही अच्छे से रेकर हुआ है आप देख पा रहे होंगे तो आप देख पा रहे होंगे तो waterproof test के बाद जब मैं इस battery वाला slot को open किया तब मुझे दिखा कि थोड़ा सा water इसके अंदर गया है आप सिंपले आपके स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे दोस्तों जैसे की company ने बताया था ये camera आपका waterproof है साच में ये camera आपका waterproof भी है हमें इस test में पता लग गया है और इस camera के लिए आपको कोई भी waterproof case खरीदना नहीं पड़ेगा बर दोस्तों company का बोलना है अगर आप 10 meter से ज़्यादा नीचे जान इस camera को ले के जाओगे तो आपको waterproof case चाहिए होगा तो simply ये तो मैं motor logging के लिए purchase किया है और मेरा ये test से मुझे पता लग गया है कि ये camera मेरा motor logging के time में अगर बारिस होता है तो कोई भी problem नहीं होगा गर इस camera में external microphone नहीं लगा होगा तब बड़ दोस्तों इसमें external microphone लगाओ या नहीं लगाओ इसमें तो voice recording तो कैसा होता है ये आपको तो पता ही होगा क्यों अगर आपको पता नहीं है तो उसके बारे में मेरा पूरा series बनाया है में इस camera के external microphone के बारे में आप चाहो तो इसी channel पर पढ़ा है मेरा आप चाहो तो जाके देख सकते हो उस video का link भी मैं नीचे description में दे दूँगा दोस्तों जैसे कि मैं आपको camera में कैसा record हुआ है उसका footage दिखाऊंगा वीडियो के end में बोला था आप simply देख लिजिए और enjoy कीजिए दोस्तों इस video में बस इतना ही उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इस video के like करिए और मैं चैनल को subscribe कर दीजिए और हाँ दोस्तों अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद नहीं है तो इस वीडियो को एक डिसलाइक करना पर दोस्तों नीचे चरूँ कमेंट करके बताना आपको ये मेरा वीडियो क्यों पसंद नहीं है ताकि दोस्तों मैं जब भी नेक्स टाइम वीडियो बनाऊंगा वो ग झाल झाल